तो कहानी की शुरुआत एक प्लेन को दिखाने से होती है, जिसमें Katia नाम की एक बच्ची अपनी मोम के साथ रशिया जा रही थी। सफर के दौरान ही Katia की आंख लग गई, मगर जब उसकी आंखें खुली तो उसे पता चला कि प्लेन में कोई गड़बड़ी हो गई है। आसपास जब वो देखती है तो उसे अपनी मोम कहीं भी दिखाई नहीं दे रही थी। अब तभी प्लेन में ये ऐलान किया गया कि थोड़ी ही देर में प्लेन की इमरजेंसी लैंडिंग होने वाली है। इस वजह से Katia काफी घबरा गई और अपनी मोम को ढूंढने के लिए वो पीछे मुड़कर देखती है। तब उसे पिछली सीट पर एक बूढ़ी औरत दिखाई देती है। वो कोई मंत्र पढ़ रही थी, जहाँ अचानक बूढ़ी औरत की आंखें सफेद हो जाती हैं, जो देखकर Katia इतना डर गई कि वो बेहोश हो जाती है। इसी बीच प्लेन के इंजन में अचानक से आग लग जाती है, जिससे प्लेन तबाह होकर नीचे गिर जाता है और इस हादसे में सारे लोगों की जान चली जाती है, सिवाय Katia की, क्योंकि वो बच गई थी। इसलिए खबरों में हर जगह सिर्फ Katia को ही दिखाया जा रहा था। जिसके बाद कहानी में हमें 20 साल की बाद का वक्त दिखाया जाता है, जहाँ Katia की शादी हो गई है और अब उसकी एक बेटी भी है। पर न्यूज रिपोर्टर आज भी Katia का इंटरव्यू लेने के लिए उसे परेशान करते रहते हैं। अब Katia अपनी बेटी के साथ थी कि तभी यहाँ पर एक न्यूज रिपोर्टर आकर Katia से 20 साल पहले होने वाले प्लेन के उस हादसे की बात करने लगता है, जिस पर Katia जवाब देती है कि अब मैं उस हादसे को भूल चुकी हूँ। जिसके बाद Katia और उसकी बेटी एयरपोर्ट पर चली गई, क्योंकि वो अपनी बेटी को उसके दादाजी के पास ले जा रही थी। प्लेन को देखने से लग रहा था कि इसमें ज्यादा मुसाफिर नहीं है। यहाँ Katia की बेटी उसे कहती है, मामा मैं पिछली वाली सीट पर बैठना चाहती हूँ, जिस पर वो ये कहकर मना कर देती है कि नहीं बेटा, वो सीट हमारी नहीं है। प्लेन उड़ने से पहले Katia और उसकी बेटी की मुलाकात एक रिपोर्टर से होती है। मौसम की खराबी का सुनकर Katia काफी परेशान लग रही थी, तो रिपोर्टर उसे दिलासा देते हुए, तुम घबराओ नहीं, कुछ नहीं होगा, सब अच्छा अच्छा होगा, खराब मौसम भी ठीक हो जाएगा। अब Katia नोटिस करती है कि हमारी पिछली वाली रो में शोर हो रहा है। दरअसल वहाँ पर एक बूढ़ी औरत की तबीयत खराब हो रही थी, उसे घबराहट के दौरे पड़ रहे थे, उसे प्लेन में सफर करने से बहुत डर लगता था। अब Katia क्योंकि दिमाग की डॉक्टर थी, इसलिए वो बूढ़ी औरत के पास जाकर उसे संभालती है, साथ ही वो उसे टेंशन खत्म करने वाली दवाई खिलाती है जो वो खुद भी खाया करती थी। अब प्लेन की अगली रो में हम एक आदमी को देखते हैं जो काफी बड़ा बिजनेसमैन था, जो अपनी साथ वाली रो की सीट पर एक लड़के को बैठा हुआ देखता है जो एक आर्टिस्ट होता है और वो इस वक्त पेंटिंग बना रहा था। प्लेन अपनी उड़ान भरने के लिए आगे बढ़ता है। Katia भी वॉशरूम में ही थी कि तभी उसे अपनी मॉम की आवाज आई। जैसे उसने दरवाजा खोला वो एक घर में आ जाती है, जो दरअसल वही घर था जहाँ पर Katia अपनी मॉम के साथ रहा करती थी। वो इस पूरे घर में घूमती है और जैसे घर से बाहर जाने के लिए दरवाजा खोलती है वो फिर से उसी प्लेन में आ गई, जो देखकर Katia काफी हैरान रह गई। आगे बढ़ने पर उसने देखा कि इमरजेंसी एग्जिट बाहर जाने का रास्ता ब्लॉक है। इतनी ही देर में यहाँ पर एयर होस्टेस आ गई, जो उसे अपनी सीट पर बैठने का कहती है। जहाँ रिपोर्टर Katia से ये पूछने की कोशिश करता है कि आखिर तुम इतनी परेशान क्यों हो रही हो, लेकिन वो उसकी किसी भी बात का जवाब नहीं देती। तब यहाँ Katia की बेटी रिपोर्टर को उसके प्लेन वाले एक्सीडेंट की बात बताती है और अब कुछ ही देर में बादल लाल रंग के नजर आने लगते हैं। सबसे अजीब बात, प्लेन की खिड़कियों पर ढेर सारे हाथ आ जाते हैं। Katia भी सो रही थी, जहाँ फिर से उसे सपना आता है। उसके सपने में अब हम छोटी Katia को देखते हैं जो बैठी अपनी मॉम के साथ खाना खा रही थी और ये वक्त प्लेन हादसे की बात का था। Katia अपनी मॉम से पूछती है कि मेरी टांग पर जो निशान बना हुआ है ये जल्दी खत्म हो जाएगा ना? उसकी मॉम ने जवाब दिया, पता नहीं बेटा, ऐसा भी हो सकता है कि कभी भी ना जाए, हमेशा तुम्हारी टांग पर बना रहे। तभी Katia सामने बड़े शीशे को देखती है जिसमें उसकी मॉम का अक्स काफी बदसूरत डरावना लग रहा था। इसलिए Katia अपनी मॉम से पूछती है कि क्या प्लेन वाले हादसे में आप मर गई थी। ये सुनकर उसकी मॉम को काफी बुरा लगा, इसलिए वो Katia के पास आकर कहती है कि तुम मुझसे इस तरह की फजूल सवाल करना बंद कर दो, क्योंकि प्लेन वाले हादसे को तीन महीने हो गए हैं। और अब जब उसकी मॉम बर्तन धो रही थी तो Katia को अजीब सी डरावनी आवाजें आने लगती हैं। उसने जैसे अपनी मॉम की तरफ देखा उनका सर अजीब तरह से हिलने लगता है। फिर बुरी तरह उसकी मॉम गर्दन मोड़कर Katia को घूरने लगती है। इस भयानक सपने के साथ Katia की आंख खुल गई, जहाँ प्रेजेंट पे वो काफी डर गई होती है। अब अचानक ही प्लेन में छोटा सा झटका लगता है, लेकिन इससे सारे ही मुसाफिर काफी घबरा जाते हैं। अब बूढ़ी औरत के हस्बैंड की तबीयत अचानक इतनी खराब हो गई कि वो बेहोश हो जाता है, इसलिए एयर होस्टेस के साथ साथ सारे मुसाफिर भी उसकी मदद करने के लिए जाते हैं, जहाँ Katia उस आदमी को सीपीआर देने के लिए जमीन पर लिटा देती है, जिससे अचानक आदमी होश में तो आ गया, लेकिन उसकी आंखें भी सफेद थी और वो जोर जोर से हिलने लगा। अचानक ही उठकर Katia को पकड़ लेता है, उसके कानों में अजीब तरह के मंत्र बोलने लगता है। ऐसा करने के बाद वो एक बार फिर गिर पड़ा, लेकिन यहाँ पर Katia काफी घबरा गई थी क्योंकि उसने फिर से सफेद आंखें देख ली थी जो उसने बचपन में उस बूढ़ी औरत की देखी थी। इस बारे में वो सोच रही थी कि तभी उस रिपोर्टर के पीछे एक हाथ दिखाई देता है और वो गहरी सोच में चली गई, जिस दौरान ही बूढ़े आदमी की मौत हो जाती है। मौसम खराब होने की वजह से अब प्लेन भी कंट्रोल से बाहर हो रहा था, इसलिए एयर होस्टेस सबको अपनी अपनी सीट्स पर बैठने का कहकर उन्हें ऑक्सीजन मास्क लगाने का कहती है। जैसे मुसाफिरों के पास जाने लगी, एक जोरदार झटका लगता है जिससे एयर होस्टेस छत से टकराकर नीचे गिर जाती है और वहीं पर बेहोश हो गई। तभी यहाँ पर Katia ऑक्सीजन ना होने की वजह से धीरे धीरे करके बेहोश हो जाती है, जहाँ ख्याल में उसे फिर से वही बूढ़ी औरत नजर आने लगती है। अब कुछ ही देर में Katia को होश आ गई थी, जहाँ प्लेन भी अब कंट्रोल में आ चुका था, इसलिए Katia जल्दी से उठकर अपनी बेटी के पास जाती है। बच्ची काफी रो रही थी, इसलिए Katia उसे संभालने लगती है। तभी Katia के पास रिपोर्टर आया, पूछता है कि आखिर तुम्हें अचानक क्या हो गया था, जिस पर Katia उसे उस बूढ़ी औरत के बारे में बताते हुए कहती है कि मेरे साथ बचपन में प्लेन वाला जब वो हादसा हुआ था, तब उसी प्लेन में कुछ देर पहले मैंने एक बूढ़ी औरत को देखा था जिसकी आंखें सफेद थी, जो मंत्र पढ़ रही थी और बिल्कुल वही मंत्र उस बूढ़ी औरत के हस्बैंड ने मेरे कान में बोला था। आगे Katia उसे बताती है कि मेरा मानना है वो बूढ़ी औरत मुझसे नाराज है क्योंकि प्लेन के उस हादसे में मेरे अलावा सब मारे गए थे, इसीलिए अब उस बूढ़ी औरत की आत्मा मुझे मारना चाहती है। ये सारी बात सुनकर रिपोर्टर कहता है कि देखो, ऐसा कुछ भी सोचकर परेशान नहीं होना चाहिए और हाँ, तुम ऐसा करो, अपनी दवाई लेना भी बंद कर दो, क्योंकि मुझे लगता है उन गोलियों की वजह से तुम्हें हेलुसिनेशंस हो रही हैं, यानी तुम्हें ऐसे ख्याल नजर आ रही है जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक ही नहीं। इसके बाद Katia अपनी बेटी के पास गई जो एक प्लेन की ड्राइंग बना रही थी। ड्राइंग में उसकी बेटी ने रो नंबर 19 की भी सीट बनाई हुई थी, जिस पर ही वो जाकर बैठने की जिद कर रही थी, जिस पर वो साफ साफ मना कर देती है। अब Katia को यहाँ पर ये लग रहा था कि प्लेन उड़ने से पहले क्योंकि मैंने अपनी मॉम की आवाज सुनी थी तो इसका मतलब है कि वो मुझे किसी चीज के बारे में बताना चाह रही है, वार्न करना चाह रही है। अब बिजनेसमैन आर्टिस्ट को बताता है कि मैं पिछले एक हफ्ते से सफर कर रहा हूँ, अब मैं बस अपनी फैमिली के पास जाना चाहता हूँ। जो कहकर वो आर्टिस्ट को मोबाइल में अपनी फैमिली की तस्वीर दिखाता है, लेकिन वो आर्टिस्ट इतना अजीब था कि उस पर जरा सा भी ध्यान नहीं देता, बल्कि अपनी ड्राइंग्स बनाने में ही मसरूफ होता है। तभी हमने देखा कि आर्टिस्ट इस वक्त बिजनेसमैन के ड्राइंग बना रहा है। Katia देखती है कि मेरी बेटी पिछली सीट पर देखकर किसी से बातें कर रही है, लेकिन अब जब Katia ने उठकर देखा तो उसे पिछली सीट पर कोई भी बैठा हुआ नजर नहीं आता। अब पूछने पर Katia की बेटी बताती है कि पिछली सीट पर एक लड़की बैठी हुई है जो मुझे कह रही है कि तुम्हारी मोम तुम्हें छोड़कर चली जाएंगी। जो सुनकर Katia अपनी बेटी को गले लगाते हुए समझाती है कि मेरी जान, मेरी बेटी, मैं तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। तभी एयर होस्टेस आकर ये ऐलान करती है कि तूफान की वजह से प्लेन को नोवा में उतारा जा रहा है। ये दरअसल वही जगह थी जहाँ 20 साल पहले Katia अपनी मॉम के साथ जा रही थी। अब यहाँ Katia को एयर होस्टेस पर शक हो रहा था क्योंकि उसने बूढ़ी औरत के हस्बैंड की मौत के बारे में जाकर पायलट को नहीं बताया था। कुछ देर के बाद हमने देखा कि बिजनेसमैन की सीट के नीचे एक सिलेंडर लीक हो रहा है। अब तभी बिजनेसमैन अपनी सिगरेट निकालकर जलाने लगता है। उसे देखकर Katia सारी बात समझ गई। वो घबरा गई, फौरन उठी ताकि उसे रोक सके, लेकिन तब तक काफी देर हो गई थी क्योंकि बिजनेसमैन ने लाइटर जला लिया था। ऐसा होते ही गैस आग पकड़ लेती है जिससे बिजनेसमैन पूरा जलने लगता है। Katia को आग में डरावना सा चेहरा नजर आता है जो उसे घूर रहा था, चिल्ला रहा था उस पर। अब तभी यहाँ पर एयर होस्टेस आकर जल्दी से आग बुझा देती है जिससे बिजनेसमैन की जान तो बच जाती है, लेकिन वो पूरा ही जलकर झुलस जाता है। इसी बीच Katia को एक साया दिखाई देता है जो उसकी बेटी के पास ही जा रहा था। ये देखकर वो जल्दी से अपनी बेटी के पास जाने लगी, लेकिन सामने वो खुद को ही बैठा हुआ पाती है, जिसके साथ ही वो ख्याल में चली गई जो वक्त उसका इस प्लेन में बैठने से एक दिन पहले का था, जहाँ Katia अपनी बेटी के साथ थी। यहाँ पर हमने देखा कि Katia की टांग पर आज भी वो निशान बना हुआ है जो प्लेन के हादसे में चोट लगने की वजह से बन गया था, जिसके साथ ही वो अपने ख्याल से बाहर आ गई, जहाँ पर Katia लगातार एक ही जगह को देख रही थी। तभी उसकी बेटी भाग कर आई, पूछती है, मामा आप ऐसा क्यों कर रही हैं? मुसलसल आप एक ही जगह पर क्यों देख रही हैं? उस जगह को देखने में तुम इतनी मगन थी कि तुमने मुझे देखा भी नहीं कि मैं कहाँ हूँ। ये सुनकर Katia कहती है, सॉरी मेरी बेटी, और उसे गले से लगा लेती है। रिपोर्टर Katia के पास आकर बताता है कि बिजनेसमैन की हालत और ज्यादा खराब हो गई है, तो जल्दी आओ, उसे तुम्हारी मदद की जरूरत है। उसकी नजर भी आर्टिस्ट पर पड़ जाती है जो अभी भी अपने काम में मगन था। जल्दी जल्दी में वो कुछ लफ्ज बोलते हुए ड्राइंग बना रहा था। उसका ऐसा बर्ताव देखकर Katia अब और परेशान हो जाती है, इसलिए वो आर्टिस्ट पर चिल्लाने लगी, पर इससे भी उसे कोई फर्क नहीं पड़ा। मगर Katia को ऐसी परेशान देखकर रिपोर्टर उसके पास आकर उसे संभालता है। अब बिजनेसमैन किसी तरह हाथ आगे करके अपने फोन तक पहुँचने की कोशिश कर रहा था। ये देखकर आर्टिस्ट उठा और फोन लेकर बिजनेसमैन को दिखाने लगता है, जिसमें बिजनेसमैन की फैमिली की तस्वीर थी। दरअसल बिजनेसमैन मरने वाला था, पर अपने आखिरी वक्त में वो अपनी फैमिली को देखना चाहता था। फैमिली को देखते ही उसे सुकून मिल गया। वो मुस्कुराता है और इसी के साथ उसकी जान चली जाती है। कुछ देर के बाद Katia आर्टिस्ट के पास आकर उससे माफी मांगती है कि मैंने तुम्हारे साथ ऐसा बर्ताव किया, उसके लिए माफ करना। तभी Katia नोटिस करती है कि बूढ़ी औरत अपनी सीट पर नहीं बैठी हुई। तभी उसे याद आया कि हाँ, बूढ़ी औरत तो काफी वक्त पहले वॉशरूम गई थी, उसे ये बात काफी सता रही थी कि अभी तक वो वॉशरूम से वापस नहीं आई। तो टेंशन में आकर Katia वॉशरूम के दरवाजे को जोर जोर से पीटने लगती है। ये देखकर एयर होस्टेस को लगता है जैसे Katia का दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं है, तो वो उसे फिर से सीट पर जाकर बैठने का कहती है, पर वो नहीं मानती, अभी भी दरवाजा खोलने की जिद करती है। इसलिए एयर होस्टेस जल्दी से दरवाजा खोल देती है, लेकिन अंदर Katia को बूढ़ी औरत नहीं मिलती। अब जब Katia बूढ़ी औरत के हस्बैंड के पास खड़ी थी तो वो देखती है कि अचानक ही उस आदमी की आंखें खुल गई हैं जो अभी भी सफेद है, और वो अचानक Katia पर हमला कर देता है। अपने बचाव में जैसे Katia थोड़ा सा पीछे हटी, वो पिछली सीट पर गिर जाती है। तो वहाँ ढेर सारे काले हाथ आकर Katia को पकड़ने की कोशिश करने लगते हैं, जिससे वो काफी डर गई, चिल्लाने लगती है। मगर इस बीच उसने नोटिस कर लिया था कि मैं रो नंबर 19 पर हूँ। दरअसल बचपन में जब प्लेन का हादसा हुआ था तो उस वक्त भी Katia की सीट Row 19 की ही थी। और अब कुछ ही देर के बाद Katia को जब होश आई तो वो उस सीट से उठ जाती है। देखती है कि बूढ़ी औरत के हस्बैंड की लाश अभी भी सामने पड़ी हुई है, वो जैसी थी वैसी ही है। और अब जब वो आगे बढ़ी तो फिर से किसी की परछाई को देखती है, जिससे वो काफी डर गई। जल्दी से अपनी बेटी के पास आई, कहती है कि हमें अभी के अभी प्लेन को छोड़ना होगा। ये देखकर रिपोर्टर उसे रोकने की कोशिश करने लगा, पर अचानक उसकी भी आंख से खून आने लगता है, जिसके साथ ही वो बेहोश हो गया। तभी अचानक एक एयर होस्टेस के मुंह से भी पानी निकलने लगता है, बुरी तरह वो तड़पने लगी। इस एयर होस्टेस की आंखें भी सफेद हो गई थी, जमीन पर गिर गई, वहीं उसकी मौत हो जाती है। Katia को यहाँ पर अजीब लगा, इसलिए वो जल्दी से भागकर आर्टिस्ट के पास आई। उसकी ड्राइंग्स वाली बुक छीनकर उसे देखने लगती है, जहाँ उसे एहसास हो गया कि आर्टिस्ट ने जिस जिसकी भी ड्राइंग्स बनाई थी उन सब की मौत हो गई है, जिस हिसाब से अगली बारी Katia की ही थी। अब इससे पहले Katia आर्टिस्ट से कुछ पूछ पाती, उसकी बॉडी जलकर अचानक ही राख बनकर उड़ जाती है। वो इतना डर गई कि जल्दी से अपनी बेटी का हाथ पकड़ लेती है। पायलट वाले केबिन में जाने लगती है, जिस दौरान हालांकि एयर होस्टेस और रिपोर्टर उसे ऐसा करने से मना भी कर रहे थे, मगर वो नहीं रुकती। अब अचानक ही एक अनजान शक्ति एयर होस्टेस को उड़ाकर अपने साथ ले जाती है। देखते ही देखते रिपोर्टर के सर से भी खून आने लगता है, जो इतना ज्यादा होता गया कि वो वहीं पर गिर पड़ा। मौके पर ही उसकी मौत हो जाती है। जाहिर है कि देखकर Katia और घबरा गई और अब वो पायलट वाले केबिन का दरवाजा ही तोड़ देती है। लेकिन ऐसा करने के बाद भी उसे पायलट का केबिन नहीं बल्कि प्लेन का एक और केबिन मिलता है, जहाँ पर सारे रोज खाली थी और ये बिल्कुल वैसा ही केबिन था जैसा बचपन वाले प्लेन का था। फिर अब फिर Katia आगे बढ़ती है, पायलट का केबिन खोल देती है, लेकिन उसे फिर से सीट्स वाला प्लेन वाला केबिन मिलता है। बार बार ऐसा करने पर वो मुसाफिरों वाले केबिन में ही आ रही थी, जिससे Katia को एहसास हुआ जैसे मैं एक लूप में फंस गई हूँ, ये चीज खत्म ही नहीं हो रही, बार बार होती जा रही है। लेकिन अब अचानक Katia देखती है कि मेरी बेटी रो नंबर 19 पर बैठी हुई है, जो अपनी मॉम को अपने पास बुला रही थी। अब तभी Katia अपनी बेटी के काफी करीब एक साई को देखती है, तो अपनी बेटी को बचाने के लिए वो जल्दी से उस तरफ भागती है, जहां उसने देखा कि ये साया और किसी का नहीं बल्कि उसी बूढ़ी औरत का है, यानी जिसे उसने बचपन में प्लेन तबाह होने से पहले देखा था। बूढ़ी औरत यहाँ Katia को बताती है कि उस वक्त जब प्लेन तबाह होने वाला था तब मैंने तुम्हें सुला दिया था, क्योंकि तब मैं नहीं चाहती थी कि तुम्हारी या तुम्हारी माँ की जान चली जाए, लेकिन प्लेन के उस हादसे में तुम्हारी माँ की मौत हो गई थी, इसलिए अब मैं चाहती हूँ कि तुम पास्ट माजी में जाकर प्लेन के उस वक्त हादसे की चीजों को जाकर ठीक करो। ऐसा कहते हुए बूढ़ी औरत Katia को अपने जादू से आजाद कर देती है, यानी कि अब Katia की किस्मत उसके अपने हाथों में थी। खैर अब हमने देखा कि Katia वापस अपने माजी के उस वक्त में आ जाती है जब प्लेन का हादसा होने वाला था। यहाँ पर वही सारे मुसाफिर बैठे हुए थे जो प्रेजेंट टाइम में भी Katia के साथ सफर कर रहे थे। बूढ़ी औरत और उसका हस्बैंड इस वक्त Katia की पिछली सीट पर बैठे हुए थे। तभी बूढ़ी औरत के हस्बैंड को दिल का दौरा पड़ा, इसलिए Katia की मॉम उसकी मदद करने के लिए जाती है। यानी कि प्रेजेंट टाइम में जैसे जैसे Katia ने लोगों की मदद की थी, ठीक वैसे ही पास्ट में Katia की मॉम भी उन सब की मदद कर रही थी। प्रेजेंट टाइम में Katia की बेटी उसे रो नंबर 19 पर बैठने का कह रही थी ताकि Katia और उसकी मॉम पास्ट में अपनी जान बचा सके, जहाँ सिर्फ Katia बच गई थी लेकिन उसकी मॉम मारी गई थी। जिसके बाद Katia एक बार फिर से अपने पास्ट में चली जाती है जब वो बच्ची थी, जहाँ हमें प्लेन की तबाह होने वाला वक्त दिखाया जाता है, जो सीन हमने शुरुआत में भी देखा था। खैर यहाँ पर Katia की माँ बेहोश हो जाती है। तब किसी तरह Katia अपनी मॉम को खींचकर रो नंबर 19 पर लाकर लिटा देती है, जिसके बाद प्लेन तबाह हो गया और इसमें सारे ही लोग मारे गए सिवाय दो के, और वो थी Katia और उसकी मॉम। और इसी के साथ ही इस फिल्म की कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।